हाई दोस्तों आज हम आपको ब्लैक रेनो के बारे में पांच ऐसे फेक्ट्स बताने चाह रहे हैं जो आपको बहुत पसंद आएंगे तो ये पांच फेक्ट जानने के लिए वीडियो में आखिर तक हमारे साथ चुड़े रहे हैं नमबर वन काले गेंडे के खांदान के तीन अरकान जिन्दा हैं काले गेंडे को उस वक्त इंतहाई खत्रे से दोचार पर जातियों के तोर पर दर्च किया गया है और अब सिर्फ तीन जैली अन्वा मुझूद हैं मश्रिकी सियाह गेंडा, जनूबी मगरिबी सियाह गेंडा, गेंडों का गैर कानूनी शिकार सियाह गेंडे के साथ साथ दीगर अफरीकी गेंडों के लिए भी सबसे बड़ा खत्रा है मगर्बी काली के गेंड एक जेली निसल को गेर कानूनी शिकार और जंगली हायात की गेर कानूनी तिजारत के परहरास नतीजे के तोर पर 2011 में मादून कराद दिया गया था 2. सियागेंडे ज्यादा तर ब्राउजन होते हैं सिफेद गेंडे के बर अक्स जो गुनियादी तोर पर अपने मुरबा और उपरी होंट का इस्तमाल करते हुए जमीन पर छोटी घास खाते हैं उसके बर अक्स सियागेंडों का एक मुन्फरिद नजर आता है उनके उपरी होंट नखेले होते हैं जिसे वो दरखतों जाडियों से खाने को पकड़ने और तोरने के लिए इस्तमाल करते हैं 3. काले गेंडों ने परिंदों की मुख्लिफ अन्वा के साथ एक खालिस बाहमी तालुक इस्तवाल किया बश्मूर अख स्पीकर्स और एग्रेट्स ये तावन पर मबनी रवया अफरीकी चंगी हयात की एक आम खसूसियत है 4. दिन के गरम तरीन हिस्सों के दोरान गेंडों की रहाइश गाहों में दर्चाहरारत जैसे माउमारा सेरेंगेटी काले गेंडों के लिए कदरे तकलीफ दे हो सकता है 5. दोस्तों खुश्बू के निशानात के इलावा सिया गेंडों के पास में जज़बात को पहचानने के दूसरे तरिके हैं वो गरजते हैं और हरीफों के साथ मश्गूल होते वग्रम पेट काल करते हैं वो उससे का इशार करने के लिए पराते लेते हैं और खत्र费 का इसास करते बक्चीत जैसी कालें करते हैं और काले गेंडे आंतोर पर जब हिफास्द की तरफ भागते हैं तो अपनी दूम खुमा लेते हैं दोस्तो हम उमीद करते हैं आपको हमारी वीडियो बहुत पसंद आई होगी हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा